अलो एब्रीवन मैं कल्पिता व्यूटी नाइंट से और आज हम देखने वाले हैं कि ट्राय स्किन के लिए हम मौस्चराइजर घर पे कैसे बनाएंगे आई ये शुरू करते हमारी पहली रेसिपी के साथ दोस्तो हमें सबसे पहली रेमिडी बनाने के लिए मतलब हमारे सबसे पहला मौस्चराइजर तयार करने के लिए यहाँ पे पांच चीजे लगेगी उसमें सबसे पहला है बी वैक्स बहुत ही थोड़ी मातरा में जो है हमें ये बी वैक्स लेना है क्योंकि मैं आप लोगों को सुर्फ एक इस्तिमाल के लिए बनाना सिखा रही हूँ अगर आप इसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप कॉंटिटी स्द्यब इस्तिमाल कर सकते हैं उसके बाद ऐल वीरा जicer हमें लगेगा coconut oil नारियल का तेल बदाम का तेल और आप कोई भी essential oil इस्तिमाल कर सकते हैं यहां मैं इस्तिमाल कर रही हूँ lavender essential oil सबसे पहले हमें यह बी वाक्स ले लिना है आप हमें इसमें थोड़ा सा coconut oil हम mix करेंगे इसमें हम थोड़ा सा almond oil mix करेंगे तो यहां में एक धक्कन जो है बदाम का तेल डाल देती हूँ यहां पे करीबन में एक चमच coconut oil डाल दूँगी अगर आपको इसे store करके रखना है तो आप आधा कप बदाम का तेल लेंगे आधा कप आप नारियल का तेल लेंगे और इसमें आप एक छोटा चमच भी वाक्स मिलाएंगे अब सबसे पहले मैं इसे boiler में बॉइल करके आऊंगी उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें हम आगी क्या करेंगे दोस्तों अब हम इसमें ऐलोवेरा जेल मिक्स कर देंगे आधे चमच के आसपास अगर आप स्टोरेज के लिए बना रहे हैं तो आपको तीन से चार चमच एलोवेरा जेल इसमें मिक्स करना पड़ेगा और इसके बाद हम इस्तिमाल करेंगे एक से दो बूंद लेवेंडर ओईल आपको सिर्फ सुगंद के लिए जो है इस ओईल का इस्तिमाल करना है अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और यह हमारा मॉश्यराइजर ड्राइ स्किन के लिए तयार है दोस्तों तो अब हम इसे अपने हाथों पर लगा लेंगे मैं आपको इसे हाथों पर अपने लगा कर दिखाती हूँ कितना ही अच्छा है यह मॉश्यराइजर एकड़म पॉफेक्ट है यह ड्राइ स्किन के लिए बहुत ही अच्छी मुझे इसमें से लेवेंडर ओईल की यह फ्रेग्रेंस आ रही है इसमें हमने जितने इंक्रीडेंस यूज किये हैं सारे राइ स्किन के लिए एकड़म पॉफेक्ट है और यह लॉंग लास्टिंग है क्योंकि हमने इसमें वैक्स भी मिलाया है तो यह आप देख सकते हैं और यह मेरा हाथ जो है बिना मॉश्चराइजर के है कितना ज्यादा शाइन हो रहा है मेरा यह हाथ आप लोग भी ज़रूर ट्राइ कीजिए इसमें अलोविरा जल है तो यह अलोविरा मॉश्चराइजर है इसका नाम मैंने अलोविरा मॉश्चराइजर दिया है आपको एकदम एजी जो है अंडिस्टानिंग के लिए ये है अलोविरा मॉश्चराइजर और जो दूसरा मॉश्चराइजर में आपको बताने वाली हूँ वो है मिल्क क्रीम मॉश्चराइजर तो आईए देखते हैं वो कैसे बनाएंगे हम दोस्तों हमारी दूसरी रेसिपी बहुत ही आसान है और ये मेरी रेसिपी है इसे मैं हमेशा यूज़ करती हूँ मैं से बच्पन से इस्तिमाल करती आ रही हूँ मेरी फेवरिट रेसिपी आप से कह सकते हैं जिसमें हमें लगेगा मलाई जो दूद से निकलती है उसके बाद है जोकोबा ओयल मतलब बड़ी इलाईची का तेल जो है हमें बेना है उसके बाद हम लेंगे बदाम का तेल और हमें लगेगा गुलाब का तेल अब हमें करना इतना है, हमें इसमें परीबन एक से दो बूंद जो है, जोकोबा ओयल मिक्स करना है, जो है बड़ी एलाइची का तेल, उसके बाद हम इसमें डालेंगे, थोड़ा सा बड़ाम का तेल, तेल की मातरा हमें कम रखनी है, मैंने सिर्फ दो बूंद बड़ाम का तेल मिलाया है, और एक बूंद मैं गुलाब का तेल मिला लूँगी, और अब हम इससे मिक्स कर लेंगे अच्छे से, और ये हमारा मॉस्चराइजर रेडी है, दोस्तों हमारा दूसरा मॉस्चराइजर भी रेडी है, अब उसे में आपको लगा के दिखाती हूँ, इसमें हमने मिलाया है, ओलिव ओल, अलमंड ओल और रोज ओल, विद मिल्क क्रीम, इसका सबसे में इंक्रीडियंट है और ये ड्राइ स्किन वालों के लिए बहुत ही अच्छा मौश्चराइजर है यह आप जादा दिन तक store नहीं कर सकते हैं आप इसे जादा से जादा 3-4 दिन store कर सकते हैं वो भी fridge बहुत ही जरूरी है इस moisturizer को store करने के लिए कोई भी moisturizer जो मैं आपको घर में बनाना के लिए बता रही हूं उसके लिए fridge जो है काफी important है यह दोनों moisturizer आप अपने face पे भी बिलकुल इस्तेमाल कर सकते हैं तो यह आप देख सकते हैं एकदम soft और clean skin हो जाती है milk cream moisturizer से यह पुराने जमाने से milk cream लोग थंडी के सीजन में इस्तेमाल कर रहे हैं और पर जब उनको कोई जखम उनका dry हो जाता है तो उसके लिए इस्तेमाल करते हा करते हैं बहुत ही पुराना nuskha है यह तो इससे बस मैंने इस्तेमाल किया है और मैंने आपको बताया कि यह इदम मेरा फेवरेट बाना नूसका है जो मेरी मम्मी मुझे बच्च्छन में किया घटी थी आप लोग भी बिल्कुल जरूर ड्राइ किजिए इस मॉश्टराइजर को और अगर आपको मेरी रेसिपी से अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट सरूर करें और ऐसे ही वीडियो के लिए मेरी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बाइ झाल प्लीजेर शेख बिल्काइब करें कि कि हमान र प्लीजेर झाल